मैं क्या कौन बोल रहा है उसकी चिंता उक्वंद्र कुछ भाह नहीं करता है बैठक बरा मकसद को लेकर के है पार्टी के साथ जो करोरो लोग बिहार भर में जुरे हुए रहे आज एक अलग आरजेरी से डील की चर्चा हो रही है उस डील में अगर सचाई है तो बिहार के लोग उसको सुईकार करने वाले नहीं है हमारी पार्टी से जुर्य हुए करोरो लोग उसको सुईकार करने वाले नहीं है और इस बात को लेकर लोगों के मन में चिंता है कि आखिर क्या होगा तो जिनके मन में भी चिंता है पार्टी के साथियों के साथ यही स्थिती बनी रही तो पार्टी तो बरॉद हो जाएगी तो पार्टी को बरवादी से बचानी की चिंता रखने वाले लोगों को हमने बुलाया है तो मकसद बरा है इसलिए कोई क्या बोलता है उसका कोई यर्थ मेरे लिए देखे हम तो यही का रहे हैं ना हम तो पहले से का रहे हैं कि कागज में जो कागज उनका आज भी का रहा है रास्ति अध्यक्त दुबारा से बने लनन सिंग जी, उनके अध्यक्ष बनने के बाद भी कई बार जो राज्य कारजाले से सरकुलर जारी हुआ है, जो रिलीज जारी हुआ है, उस रिलीज की कौपी आप लोगे कारजाले में भी होगी, उस रिलीज के हिसाब से देखिए, त प्रणेटरी बॉर्ड तो उसमें यह बात लिखी गई है तो लिखित रूप में उपंद्र कुस बाहा है और मौकिक रूप में कारें की नहीं है यही बात तो हम कर रहे ते कि कागज में इन लोगों ने बना दिया लेकिन एक जुनुञुना थमा दिया तो जुनुञुन जु करोरों लोगों की पाटी इसलिए उनकी पाटी उनकी पाटी का कोई मतलब नहीं और अगर व्यक्ति के रूप में भी अब नितिश कुमार जी नेता हैं मानते हैं कि उनकी पाटी है तो यह पाटी उनकी नहीं है यह पाटी सरद यादव जी की पाटी सरद यादव जी ने इस को बनाने का काम किया था समता पार्टी बनी थी जो नितिश जी की पार्टी थी तो नितिश जी उसमें समता पार्टी को बिलीन कर चुके अब जनता देल उनाइटेड सरद यादव जी की पार्टी उसी पार्टी को सरद जी को ही भगा करके कबजा कर लिया गया और नितिश ज झाल